गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। बच्चों, आज मैं आपके सामने कंपटीशन का कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूं। इस क्वेश्चन को लगाने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकंड मिलेगा। अगर इस पाँच सेकंड में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए तब आप समझ लीजिए कि उस एग्जामिनेशन में सेलेक्ट हो सकते हो। तो देखिए आपके सामने ये कुछ जो है क्वेश्चन हैं जो competitive examination में लगातार पूछे जा रहे हैं। आप इस तरीके के, अ, क्वेश्चन को बैंक, एसएससी, रेलवे और टेट, किसी भी जो competitive examination है ये सभी में आता है। तो देखिए इस, इसका जो है आंसर आप कैसे निकालोगे, ठीक है, और वो भी बहुत ही कम समय में। तो देखिए जब आपको इस तरह कभी क्वेश्चन मिले तो आपको कुछ नहीं करना है, आप देखिए इसके अंदर लिखा क्या है, बस इतना देखिए। जैसे अंडर रूट के अंदर क्या लिखा है, ट्वेल्व, फिर प्लस करके फिर ट्वेल्व लिखा है अंडर रूट में, फिर प्लस करके ट्वेल्व लिखा है और plus dot dot and so on लिखा है। तो अगर इस तरह मिले कभी आपको, ठीक है, तो आप क्या किया करो कि वो पहला आप जो है इसमें से नंबर निकाल लो बाहर। तो जैसे पहला नंबर बाहर निकाला तो क्या आया, ट्वेल्व आया। आप ट्वेल्व का ऐसा फैक्टर करिए कि इसमें इनके दोनों के बीच में ऐसा दो फैक्टर बनाइए जिससे क्या हो, इनके दोनों के बीच में जो डिफरेंस हो वो वन का हो। तो जैसे हम इसके बीच में देखिए हम इसका फैक्टर करने चल रहे हैं कैसे, फोर इंटू थ्री, भाई फोर थ्री जा ट्वेल्व होगा, मतलब चार तिहाई बारह होगा। देखिए इनके बीच का डिफरेंस कितना है, वन ही तो है, है कि नहीं। तो अब यहाँ पर जब आप इतना कर लिए तब आसान हो गया क्वेश्चन आपका लग गया, आंसर आ गया। तो अगर यहाँ पर प्लस लिखा है तो आपका बड़ी वाली जो संख्या होगी वही आपका आंसर होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। अगर इसी की जगह जैसे यहाँ पर प्लस लिखा है, इसी की जगह अगर माइनस होता तो आपका आंसर कौन होता, छोटा वाला हो जाता, फिर थ्री आंसर हो जाता। अब इसी प्रकार से आप आ जाइए इसमें ट्वेंटी में आ जाइए। आप ट्वेंटी का देखिए तो इसमें से कोई भी एक ले लीजिए, तो यह आपने ये ट्वेंटी ले लिया। आप ट्वेंटी का फैक्टर कीजिए तो भाई फाइव फोर जा ट्वेंटी होता है, पाँच चौक बीस, और इनके दोनों के बीच में देखिए कितने का अंतर है, एक का अंतर है ना, क्योंकि पाँच से चार को अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो एक ही तो आएगा। तब यहाँ पर देखिए एक आएगा नहीं आया, तो अब बताइए इसमें आंसर क्या होगा, बड़ी वाली संख्या आंसर होगी। तो यहाँ पर आंसर आपका पाँच हो गया। अगर यहाँ पर प्लस की जगह माइनस होता तो आंसर आपका चार हो जाता। ये आपका शॉर्टकट तरीका है, आप इस तरीके से आप जो है बहुत ही कम समय में आप लगा लोगे। अब यहाँ पर जैसे ये थर्टी लिखा है, अब इसमें सब में क्या लगा है, माइनस लगा है, ठीक। तब माइनस लगा है तब यहाँ पर देखिए आप कैसे इसका आंसर निकालोगे, फिर से कोई एक ले लीजिए इसमें से, जैसे आपने थर्टी लिया, थर्टी के करना है तो क्या आएगा, सिक्स फाइव जा थर्टी होता है, छः पंचे तीस। अब देखिए दोनों में कितने का अंतर है, एक का अंतर है, क्योंकि छः में से पाँच को घटाओगे तो एक ही तो आएगा। तो अब आपका आंसर क्या आ जाएगा इसमें बताइए, बड़ा वाला, बड़ा वाला कि छोटा वाला है बताओ, क्योंकि यहाँ पर निगेटिव है इसलिए बड़ा वाला नहीं होगा, छोटा वाला। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा, इसमें आंसर आएगा फाइव आ जाएगा। अगर इसी माइनस की जगह प्लस होता तो यहाँ आंसर क्या हो जाता आपका, सिक्स हो जाता, ठीक है। अब इसी प्रकार से इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं आप उनका जो है आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। अब इसको हम मिटा देते हैं।
अब आपके माइंड में आ रहा होगा ये तो सर चलिए ठीक है, इसमें तो भाई फाइव फोर का बन रहा था तब तो आपने बना लिया, लेकिन जैसे इसमें थ्री है, जैसे इसमें क्या लिखा है, थ्री लिखा है, तो थ्री का कोई भी फैक्टर ऐसा नहीं होगा कि उनके बीच में एक का डिफरेंस आ जाए। जैसे आप तीन का क्या करोगे, तीन इकन्नम तीन, थ्री वन जा थ्री, लेकिन इनके बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, दो आ रहा है, नहीं बन पा रहा है ना, इसमें नहीं बन पा रहा है, तो क्या करेंगे, फिर थ्री के आगे चलेंगे आप। तो थ्री के आगे फोर होता है, फोर का देखते हैं क्या ऐसा हो सकता है, टू टू जा फोर, इनके बीच में क्या आ रहा है, वन का डिफरेंस नहीं आ रहा है। फाइव में देखिए फाइव वन जा फाइव होता है, ठीक है, इनके बीच में भी डिफरेंस नहीं आ रहा है। सिक्स लिया, इसके आगे देखिए क्योंकि प्लस रहेगा तो आगे आप देखोगे, सिक्स लिया तो हाँ होगा डिफरेंस इसके बीच में वन का, कैसे, टू थ्री जा दो और तीन, देखिए दो तीन छः होता है, इनके बीच में डिफरेंस हो रहा है। तो अगर जैसे कहीं पर भी आगे बन जाए, तो जैसे यहाँ पर टू एंड थ्री आया, तो आपका जो आंसर होगा इस वाले का क्या आएगा बताइए, दो एवं तीन के बीच। तो इसका आंसर क्या निकल आएगा, दो एवं तीन के बीच। अगर इसी में जैसे यहाँ पर प्लस है, अब चलिए देखिए इसमें माइनस लगा है, तो माइनस वाले में देखते हैं क्या है, जैसे तीन है, अब यहाँ माइनस है, तो माइनस का मतलब उल्टा आपको चलना है, उल्टा का मतलब पीछे, तो तीन के पहले क्या रहा होगा, दो, तो चलो दो का फैक्टर करते हैं, देखते हैं क्या आता है। देखिए एक दुक्के दो या दो का नम दो, देखिए इसके बीच में एक का डिफरेंस आ गया, नहीं आ गया। तो अब आंसर क्या आएगा इसमें बताइए, इसमें आंसर जब इस तरह कभी आए, जैसे आगे चलने पर पीछे चलने पर, ठीक है ना, ऐसा कभी आए तो वहाँ पर क्या लिखा जाएगा, इस तरह आंसर लिखा जाएगा। डायरेक्ट आप एक वर्ड में नहीं लिखोगे, आपको दो अंकों में लिखना पड़ेगा। कैसे, एक एवं दो के बीच, ये आपका इस तरह आंसर लिखना है आपको।